नमस्कार दोस्तों, मैं लीना स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel my simple home garden पर। कोलियस की कटिंग को हमें किस तरह से ग्रो करना है फ्रेंड्स, वही मैं आज की वीडियो में आपसे शेयर करने वाली हूँ। काफ़ी सारे व्यूवर्स मेरे कमेंट्स बॉक्स में पूछते हैं कि हमारी कटिंग जो है कोलियस की पानी में और मिट्टी में दोनों में भी गल जाती है, ख़राब हो जाती है, अच्छे से ग्रो नहीं हो पाती है। फ्रेंड्स, जानेंगे हम इसके पीछे के कारण कि क्यों हमारी कोलियस की कटिंग ख़राब हो जाती है पानी में भी और मिट्टी में भी। और फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम ये भी जानेंगे कि हमारी कोलियस की पत्तियों को हम किस तरह से चमकदार बनाएँ और हमारे प्लांट को हम किस तरह से बुशी बनाएँ, वो सारा कुछ। और मैंने कटिंग्स को पानी और मिट्टी में दोनों में भी ग्रो किया, उसका रिजल्ट भी मैं इस वीडियो में शेयर कर, करूँगी फ्रेंड्स। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, पानी वाली जो मेरी कटिंग है कोलियस की कितने अच्छे से ग्रो हो चुकी है। फ्रेंड्स, इस कटिंग को लगाए अभी एक महीना हो गया और इसके आप रूट्स देख सकते हो और इसमें देखिए फ्लावरिंग भी हो रही है और ये एक पौधा बन गया फ्रेंड्स। इसे मैंने अभी रिपोर्ट नहीं किया। देखिए छोटा सा मेरा ये चाय का ये कप है, इसमें भी मैंने लगा दिया था। इसके रूट्स बाहर तक आ रही है और इसे भी लगाए एक महीने के ऊपर हो गया और जड़ें आप देख सकते हो कितने अच्छे से, और दोनों भी कटिंग मेरी काफ़ी अच्छे से चल रही है। तो ये कटिंग मेरी इतने अच्छे से कैसे क्या ग्रो हो रही है फ्रेंड्स, तो वो अभी आगे भी वीडियो में शेयर करूँगी। सबसे पहले देख ले देख लेते हैं कि हमारी कोलियस की पत्तियाँ इतनी चमक चमकदार हम किस तरह से बना सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आप देख रहे होंगे मेरे कोलियस के सभी जो कलर से कितने निखर के दिख रहे हैं। तो फ्रेंड्स, इसके लिए हमें कुछ नहीं, बस इन जो हमारे कोलियस के पौधे होते हैं इन्हें हमें एक से दो घंटे की सनलाइट इसे दिखाना है। चाहे तो मॉर्निंग की, चाहे तो हमें शाम की धूप भी इन्हें दिखाना है। ये इंडोर प्लांट ज़रूर है फ्रेंड्स, पर इसे धूप की ज़रूरत होती है। धूप अगर दिखाते हैं तो हमारे जो पौधे का जो पत्तियों का कलर है, कोलियस के प्लांट्स की पत्तियों का कलर बहुत ज़्यादा निखर के आता है और हर हफ्ते हमें इस पर पानी का स्प्रे भी करना है। तो आइए फ्रेंड जानते हैं कि हमें इसकी कटिंग को किस तरह से ग्रो करना है। देखिए जब भी हम कटिंग को ग्रो करेंगे कोलियस के तो हमें पतली सी ब्रांच नहीं लेना है। देखिए इस तरह से हमें मोटी ब्रांच लेना है फ्रेंड्स, और कभी भी हम ऊपर की टिप की ब्रांच को कट करेंगे, देखिए फ्रेंड्स इस तरह से हम जैसे फ्रेंड्स ये देखिए जैसे ही हम यहाँ से कट करते हैं तो देखिए दो ब्रांचेस वहाँ से निकल आती है, जो हमारा प्लांट जो है काफ़ी फ्रेंड्स बूशी भी बन जाता है और वहाँ से काफ़ी गुच्छे में वो हमारा जो प्लांट है काफ़ी गुच्छे में वहाँ से बढ़ते जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर मैं यहाँ से भी कट करती हूँ तो ऑलरेडी वहाँ से दो, ये देखिए ऐसे ये नए हमारे जो ब्रांचेस हैं निकल आती है। तो हमें ऊपर की टिप टिप की कटिंग लेना है और मोटी वाली हमें इसमें मतलब ब्रांचेस लेनी है, बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं। पतली अगर हम लेते हैं फ्रेंड्स तो वो हमारी बिल्कुल भी ग्रो नहीं होती है, वो कटिंग हमारी सड़ जाती है, मर जाती है, गल जाती है फ्रेंड्स। तो देखिए मैं आपके सामने ही सारी कटिंग्स को कट करते जा रही हूँ। इस तरह से आपको कटिंग को कट करते जाना है फ्रेंड्स। यहाँ पर आप प्रूनर का या फिर सीज़र का भी यूज़ कर सकते हो। तो मैं यहाँ से आपको हाथ से ही तोड़ के दिखा रही हूँ, चाहे तो किसी भी चीज़ का यूज़ करके इसे आप कट कर सकते हो।
कोलियस की कटिंग हमेशा आप वेल ड्रेन सॉइल में लगाइए, जैसे कि मैंने यहाँ पर one part garden soil, one part sand ली है फ्रेंड्स। चाहे तो आप सैंड में भी लगा सकते हो, या फिर अगर आपके पास में सैंड ना हो तो आप इसमें जैसे राइस हक्स है या फिर जैसे कोकोपीट है, या फिर आप इसमें वर्मी कंपोस्ट भी मिला के, काउडंग मिला के भी इस तरह से मिट्टी को तैयार करना है। बस मिट्टी में हमारे जो है पानी खड़ा नहीं रहना चाहिए। और फ्रेंड्स वेल डन, और थोड़ी हमारी मिट्टी को हमें पोरस भी बनाना है, भुरभुरी मिट्टी। और हमेशा हमें शैलो पॉट लेना है, बहुत ज़्यादा डीप भी नहीं, कम स्पेस हो ऐसे पॉट लेना है। और यहाँ पर देखिए जितनी भी कोलियस के नीचे नीचे की पत्तियाँ सबको हमें हटा देना है फ्रेंड्स। देखिए इस तरह से ऊपर की दो से तीन पत्तियों को रखना है। और देखिए फ्रेंड्स मैं अभी आपको एक चीज़ यहाँ पर दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स कोलियस की जो कटिंग होती है ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट होती है, और जिसमें देखिए कितना इसमें पानी भरा होता है। तो इसको जब भी हम कटिंग लगाएंगे बहुत ज़्यादा डीप वाले मतलब पॉट में नहीं लगाएंगे, शैलो पॉट में बहुत ही कम मिट्टी लेंगे, बहुत ज़्यादा भी मिट्टी नहीं लेंगे, क्योंकि ऑलरेडी फ्रेंड्स इसकी जो ब्रांचेस होती है सॉफ्ट होती है और इसमें पानी भरा होता है, तो बहुत ज़्यादा भी हमें इसमें पानी नहीं देना है, बहुत कम पानी हमें इसमें देना है। हमेशा हमें नमी बना के रखना है, पर उसमें हमें ओवर वाटरिंग बिल्कुल भी नहीं करना है। देखिए फ्रेंड्स इस तरह से हमने सारी कटिंग्स को जो है रेडी कर लिया है और हमने पतली ब्रांचेस नहीं, थोड़ी मोटी वाली ब्रांचेस ली है। तो एक एक करके हम सारी कटिंग्स को लगाते जाएंगे। तो ये जो मेरा आप देख रहे हो फ्रेंड्स पॉट काफ़ी शैलो है और इसमें मिट्टी काफ़ी कम है, बहुत ज़्यादा भी मैंने मिट्टी नहीं भरी है। ज़्यादा से ज़्यादा इसकी हाइट फ्रेंड्स तीन से चार इंच तक ही होंगी और दो इंच तक मैं इस कटिंग को जो है दबाते जा रही हूँ। तो आप जब भी कटिंग्स को लगाए कोलियस की कटिंग को, तो बहुत ज़्यादा डीप वाले कंटेनर में या सिंगल पॉट में भी, अगर सिंगल ग्लास में या डिस्पोजेबल अगर आप ग्लास में लगा रहे हो तो उसमें आप आधी ही मिट्टी भरा करिए, आधी उसमें से आप निकाल दिया करिए, आधी मिट्टी में आप इस कटिंग्स को लगाते जाइए। तो हमारी कटिंग में ज़्यादा मतलब उसको जो है नमी वाला एरिया कम मिलेगा, पानी भी कम, तो फ्रेंड्स हमारी कटिंग कोलियस की काफ़ी अच्छे से हमारी ग्रो होंगी और आपकी जो कटिंग हमेशा ख़राब हो जाती है वो भी नहीं होंगी। और जो मिट्टी में जब भी हम कटिंग लगाते हैं तो जो ये बड़ी-बड़ी पत्तियाँ मिट्टी से टच करती है तो उन पत्तियों को भी हम हटा देंगे फ्रेंड्स। तो मैं हटाती नहीं पर आप हटा दिया करें, क्योंकि वो पट, जो पत्तियाँ मिट्टी से टच होती है तो वहाँ से भी सड़न और गलन स्टार्ट हो जाती है, तो हमारी जो कटिंग है ख़राब होने लगती है, मर जाती है। तो पत्तियों को भी आप जैसे ऊपर ऊपर की जो टच होती है मिट्टी से उन्हें भी आप हटा दिया करें। तो अभी जानते हैं फ्रेंड्स पानी तो अभी मेरी मिट्टी हल्की सी गीली थी तो पानी हमें शुरुआत में बहुत ही कम देना है, ड्रेनेज होल से निकलने तक हमें पानी नहीं देना है, हल्का ही पानी देना है। देखिए फ्रेंड्स ऊपर में हल्की सी हमारी मिट्टी गीली रहे, हल्की सी, बहुत ज़्यादा भी नहीं। तो इस तरह से हमें पानी देना है। और देखिए फ्रेंड्स आइए देखते हैं अभी पानी में जब हम कटिंग ग्रो करते हैं तो उसमें हमें क्या ध्यान रखना है। देखिए जैसे भी हम कटिंग्स लेते हैं तो इस तरह से हम पानी में देखिए इस तरह से हम रख देते हैं।
ये देखिए इस तरह से हम रख देते हैं। तो फ्रेंड्स ये वाली जो कटिंग है हमारी और आपकी भी हमेशा ख़राब हो हो जाती होगी। तो आइए देखिए हम क्या करें, जैसे कि रबर बैंड मैंने यहाँ पर ले लिया है। तो जितनी भी हमारी सारी कटिंग्स है ऊपर ऊपर की पत्तियाँ, जो भी बड़ी बड़ी पत्तियाँ उन्हें हम हटा देंगे। और इस तरह से देखिए फ्रेंड्स हम डंडियाँ रखेंगे और इनको हम रबर बैंड से अच्छे से हम टाई कर लेंगे। बहुत ज़्यादा भी हमें टाइट नहीं करना है, तो यहाँ पर हल्का सा हमें, या फिर इसकी जगह पे आप धागा भी बांध सकते हो। तो देखिए फ्रेंड्स जो हमारी ये डंडियाँ है, जो ब्रांचेस है, बस यही हमारी पानी में डीप होना चाहिए और जो पत्तियाँ है बिल्कुल भी पानी से टच नहीं होना चाहिए। तो पानी देखिए यहाँ पर मेरा पूरा भरा है, तो अभी मैं ये जो पानी है आधा कम कर दूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स पानी को मैंने कम कर दिया, बस हमारी नीचे की डंडियाँ है वो ही पानी में डिप हो रही है और पत्तियाँ बिल्कुल भी पानी से टच नहीं हो रही है। और पानी हमें हमेशा जो है फ्रेंड्स चार से पाँच दिन में चेंज करते रहना है। अगर वही पानी हम रखेंगे तो हमारी जो कटिंग है गलना स्टार्ट हो जाएगी, उसमें काई बन जाएगी और हमारी कटिंग जो है अच्छे से ग्रो नहीं होंगी। और पानी में भी जब हम कटिंग लगाते हैं, इस भी कटिंग को हमें अच्छे से ब्राइट लाइट में और रोशनी वाली जगह पे इसे रखना है। और देखिए फ्रेंड्स ये मेरी कटिंग कितने अच्छे से ग्रो हो गई है, बिल्कुल भी ये गली नहीं है और ख़राब भी नहीं है। और देखिए कितना अच्छा ये पौधा भी बन गया है और इसमें फ्लावरिंग भी स्टार्ट हो गई है। तो ये एक महीने बाद का रिज़ल्ट है। तो इस तरह से आपको पानी में कटिंग को ग्रो करना है। और देखिए इसमें मिट्टी कितनी कम है और आप देख रहे होंगे कितने अच्छे से ये मेरी कटिंग ग्रो हो गई है और ये पौधा ही बन गया है फ्रेंड्स, क्योंकि ये एक महीने बाद का रिज़ल्ट है। तो इस तरह से आप मिट्टी में भी coleus कि कटिंग को ग्रो करोगे तो आपकी कटिंग भी बहुत अच्छे से ग्रो हो जाएगी। देखिए फ्रेंड्स छोटा सा ये पॉट मतलब शैलो पॉट है, बहुत ज़्यादा डीप भी नहीं है और मैंने काफ़ी सारी इसमें से कटिंग्स लगा दी है। तो इसमें से मेरी सारी तो ग्रो नहीं होंगी फ्रेंड्स, कुछ तो एक दो ख़राब हो ही जाएगी, पर सारी ही लग जाएगी। अगर आप सिंगल भी कटिंग लगा रहे हो तो इसमें कम से कम आप मिट्टी रखिए, पानी हल्की सी मिट्टी ड्राई होने पर ही दीजिए। और हमें इस कटिंग्स को रखना कहाँ है, तो बिल्कुल भी हमें बारिश के पानी में नहीं रखना है और ऐसी जगह पे रखना है जहाँ पे इसे छन के लाइट मिले, ग्रीन नेट के नीचे या बड़े से पेड़ के नीचे हमें रखना है। और इसे एक दो घंटे की भी सनलाइट मिलती है तो बहुत अच्छा है फ्रेंड्स। और हमें ये इंडोर प्लांट्स है तो हमें डार्क वाली प्लेस पे नहीं रखना है, ब्राइट लाइट में रखना है, हवादार जगह पे रखना है, तो ही हमारी कटिंग काफ़ी अच्छे से ग्रो ग्रो होंगी। और हमेशा हमें नमी बना के रखना है, बहुत ज़्यादा ओवर वाटरिंग भी नहीं करना है। हल्के से हम उंगली से टच करके देखेंगे, अगर मिट्टी हमें गीली लगती है फ्रेंड्स तो बिल्कुल भी हम पानी नहीं देंगे, और अगर मिट्टी हल्की सी ड्राई लगती है तो हम उसमें पानी देंगे। तो पानी का हमें विशेष ध्यान रखना है, क्योंकि पानी कम ज़्यादा देने से ही हमारी कटिंग coleus की ग्रो नहीं हो पाती है। तो आप भी इन सारी बातों का अगर ध्यान रखते हो coleus कि कटिंग लगाते वक्त तो आपकी कटिंग हंड्रेड परसेंट ग्रो हो जाएंगी, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगी। तो मेरी आज की जानकारी फ्रेंड्स आपको कैसी लगी तो मुझे कमेंट्स करके आप ज़रूर बताइए और मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाय।